अस्सलाम वालेकुम जी, Abeera Ahmed food secret में आप सबका वेलकम है। उम्मीद है जी आप सब खैर खैरियत से होंगे और अपने घरों में खुश होंगे। तो जी आज मैं आपके लिए स्ट्रीट स्टाइल bunkabab जो होता है या टिक्की वाला कबाब, उसकी रेसिपी लेके आई हूँ। तो उसके लिए सबसे पहले हमने जो टिक्की बनानी है उसके लिए हमने चने की दाल ली है। बिल्कुल भी मैंने उसको भिगो के नहीं रखा था, डायरेक्ट ही हमने डाल दी है एक कप और उसमें दो हमने बड़े साइज़ के आलू दरमियान में से कट कर के डाल दिए हैं। और अगर आपके पास चिकन अवेलेबल हो तो ऐड करें, वरना कोई ज़रूरत नहीं है। और फिर इसमें हमने नमक, मिर्च और हल्दी पाउडर थोड़ा सा ऐड करके पानी डाल दिया और अब हम इसको 20 मिनट के लिए प्रेशर दे देंगे। और 20 मिनट के बाद हमने इसका प्रेशर खोल लिया था। ये देख सकते हैं आप, बहुत अच्छे से सब कुछ अच्छे से पक गया है। तो अब ये जो पानी एक्स्ट्रा है ये हम आंच तेज़ करके ड्राई कर लेंगे। और अब हमने पानी ड्राई कर लिया था और ठंडा हो गया था हमारा मिक्सचर, उसको हमने अपनी परात में निकाल लिया है। और बोन से अब हम अपना जो चिकन है वो अलहदा कर लेंगे। आराम से जी हो जाएगा, कोई आपको मुश्किल नहीं होगी। आराम से अच्छी तरह आपने कर लिया है बोन से चिकन अलहदा। फिर हम इसमें चिली फ्लेक्स ऐड कर दिए हैं, काली मिर्च और नमक हस्ब ज़ायका, खूब सारा धनिया इसमें हमने ऐड कर दिया है और हरी मिर्ची। और अब हम इन सबको अपने हाथ की मदद से अच्छे से मैश कर लेंगे। आराम से, बहुत जल्दी, पाँच मिनट भी नहीं लगेंगे आपके, अच्छे से मैश हो जाएगी सारी जो हमने bunkabab या अपनी टिक्की बनानी है जी, उसके लिए टिक्की का मिक्सर हम बना रहे हैं। तो इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है, सारा अच्छे से मैश हो गया है, वेल कंबाइन हो गया है। तो अपने हाथों को हमने हल्का सा ग्रीस करके अब हमने इसकी टिक्कियाँ बना लेनी है। थोड़ी सी, जैसे हम अमूमन शामी कबाब वगैरह बनाते हैं उससे थोड़ी सी आपने बड़ी बनानी है। तो जितने आपने जी bunkabab बनाने हो या टिक्की वाला कबाब बनाना हो उसी लिहाज से अपनी टिक्कियाँ बना लें और बाकी जो है आप फ्रीज़ कर सकते हैं। तो मैंने अपनी टिक्कियाँ बना ली थी। इसको मैंने सिंपल दो अंडे लिए थे, उसमें मैंने नमक डाला और काली मिर्च डाल करके उसको फेंट लिया। और फिर बाद में टिक्कियाँ जो हमने बनाई हैं वो डिप करके फ्राई कर लेनी है। और बकिया अंडा है वो हमने जी उसमें डाल के उसको अच्छे से ऑमलेट की तरह बना लेना है। तो जब मैं तक मैं रेडी करती हूँ, आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप चैनल पर नए हैं तो जी लाजमी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी लाजमी प्रेस करें ताकि हर नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो जी हमने बन ले लिए थे, उसको हमने हल्का सा घी डाल के फ्राई कर लिया ताकि अच्छा सा कलर आ जाए। और फिर हमने जो अपनी टिक्कियाँ बनाई थी वो उसके ऊपर स्प्रेड कर दी हैं अच्छे से। और अब हमने मायोनीज़ और केचप इसमें डाल देंगे ताकि बहुत अच्छा सा फ्लेवर, यम्मी सा आए, क्रीमी सा टेक्सचर आए। और फिर ऊपर से अब हम अपनी वेजिस रख देंगे जिसमें हमने बंद गोभी ऐड की है, खीरा, और अगर आप चाहें तो टमाटर भी ऐड कर सकते हैं, वरना टमाटर जो है वो पानी छोड़ता है तो हमने उसको स्किप कर दिया है। और ऊपर से फिर प्याज हमने अच्छे से खूब सारे ऐड कर दिए हैं ताकि जो हमारा टिक्की वाला कबाब है वो बहुत क्रंची बने। तो ऊपर से जो हमने ऑमलेट बनाया था वो भी रख दिया है और दोबारा से burger bun हमने इसके पे ऊपर रख दिया है। और हमारा जी टिक्की वाला burger या anday wala burger भी आप कह सकते हैं जी रेडी हो गया है, जो कि आम तौर पे हमें ठेलों वगैरह पे मिलता है, उसकी रेसिपी मैंने आपके साथ शेयर की है। तो आप इसको अफ्तार में बना सकते हैं, एक हेल्दी ऑप्शन है और ख़ुश होकर सारे खाएंगे। तो उम्मीद है जी आपको मेरी ये रेसिपी भी अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो जी एक ही रिक्वेस्ट है कि मेरी वीडियो को लाजमी लाइक कर दें और अगर चैनल पर नए हैं तो जी लाजमी से सब्सक्राइब करें और अगर आपने पहले से किया हुआ है तो आपका बहुत ज़्यादा शुक्रिया। तो आपने मुझे लाजमी बताना है कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो इंशाअल्लाह जी आपसे फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। तब तक आपने अपना और अपने घर वालों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है। तो इसको हमने सिंपल जी अपनी जो दही वाली चटनी हमने बनाई है पुदीना इसमें डाल के उसके साथ सर्व कर दिया है। आप चाहें तो केचप के साथ, मायो के साथ भी सर्व कर सकते हैं। इंशाअल्लाह जी फिर मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।